कृषि प्रदेशों में अब हम देखते हैं ना स्थानांतरित कृषि के बारे में। स्थानांतरित कृषि कृषि का प्राचीनतम स्वरूप है, जिसकी उत्पत्ति लगभग सात सात हज़ार से लेकर आठ हज़ार वर्ष पूर्व हुई थी, जब मानव ने भोजन संग्रह के स्थान पर भोजन उत्पादन को अपनाना शुरू किया था। स्थानांतरित कृषि उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों तथा मध्य अफ्रीका के झाड़ीदार वनस्पति के क्षेत्रों में प्रचलित कृषि का सबसे प्राचीन स्वरूप है। यह कृषि आत्मनिर्भर है, जिसमें कृषक अपने परिवार के लायक ही भोजन उत्पादन करते हैं। जो भी अधिशेष उत्पादन होता है उसका वस्तु या पूंजी के बदले विनिमय कर दिया जाता है। इस प्रकार की कृषि स्थिर होती है, इसमें सुधार की कोई गुंजाइश नहीं होती है। वितरण अमेरिका, मध्य अफ्रीका तथा दक्षिणी पूर्वी एशिया के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में स्थानांतरित कृषि प्रचलित है। इन प्रदेशों में स्थानांतरित कृषि को स्लैश और बर्न कृषि भी कहा जाता है। विश्व के विभिन्न भागों में इसे भिन्न नामों से पुकारा जाता है। उदाहरणतः मध्य अफ्रीका में मसोले, मलागासी में टैबी, मध्य अमेरिका में मिल्पा, मैक्सिको में बरबेका तथा कोमिले, वेनेजुएला में कोनुको, ब्राज़ील में कैमाडा तथा रोका, मलेशिया में लदांग, सुमात्रा में दिंजुना, ला जावा में हुआ, फिलीपींस में कैंगिन, थाईलैंड में टमरा, लाओस में रे, म्यांमार में टोंग्या तथा श्रीलंका में चेना कहा जाता है। भारत में भी स्थानांतरित कृषि के अनेक नाम प्रचलित हैं, जैसे कि उत्तरी पूर्वी भारत में झूम, उड़ीसा में पोदू, कोमन, बंगा आदि, पश्चिमी घाटों में कुमारी, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में वालरा तथा मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ में पेंडा या दहिया। अब देखते हैं स्थानांतरित कृषि की विशेषताएँ। स्थानांतरित कृषि की दो प्रमुख विशेषताएँ हैं। प्राय कृषक वनों को जलाकर भूमि को साफ करते हैं। इस साफ की गई भूमि पर कुछ वर्षों तक खेती करते हैं, बाद में इसे कई वर्षों के लिए परती छोड़ देते हैं। स्थानांतरित कृषि की निम्नलिखित विशेषताएँ हैं। स्थानांतरित कृषि प्राय छोटे गाँवों में की जाती है तथा निकटवर्ती भूमि पर कृषि करते हैं। प्रत्येक वर्ष ग्रामीण लोग अधिवास के निकट कृषि क्षेत्र को कृषि के लिए चिन्हित करते हैं। कभी कभी बुजुर्ग लोग वन भूमि में कृषि का चुनाव करते हैं। कृषि के लिए पहाड़ी ढालों को वरीयता दी जाती है क्योंकि वे सुप्रवाहित होते हैं। अधिकांशतः कृषि कृषित क्षेत्र वनों के आंतरिक भागों में स्थित होते हैं। चुने गए स्थानों पर वृक्षों को कुल्हाड़ी से काट दिया जाता है। वृक्षों के नीचे की झाड़ियों को लंबे चाकू द्वारा साफ कर दिया जाता है। इस ढेर को जलाकर इसकी राख द्वारा मिट्टी को उर्वर तत्व प्रदान किए जाते हैं। इस प्रकार साफ की गई भूमि को स्वीडन, मिल्पा, कैंगिन आदि नामों से पुकारा जाता है।
कृषि क्षेत्र बहुत छोटे प्रकार के होते हैं, ज़ीरो पॉइंट पाँच से लेकर एक हेक्टेयर होते हैं और बिखरे होते हैं। रोपण के पूर्व खेतों को साधारण उपकरणों जैसे हंसिया, कुल्हाड़ी, लकड़ी के हल आदि द्वारा साफ कर दिया जाता है। उन्नत हल तथा भारवाहक पशुओं का प्रयोग शून्य ही होता है। भूमि में से खरपतवार आदि भी नहीं निकाले जाते हैं। इसके पश्चात साफ की गई भूमि पर कृषि की जाती है। कहीं कहीं बीज छिड़क कर खेती की जाती है, अन्यत्र रोपण विधि का प्रयोग किया जाता है। एक ही प्लाट भूमि का टुकड़ा पर अनेक फ़सलें बोई जाती हैं, जैसे खाद्यान्न, जड़दार फ़सलें तथा झाड़ीदार फ़सलें। अधिकांश भूमि पर मैनियोक यानी कि मीठा कसावा, रतालू, मूंगफली, खीरा, टमाटर, फलियाँ, मटर, केला आदि निर्वाह फ़सलें उगाई जाती हैं। कहीं कहीं गन्ना तथा कपास, अन्यत्र मक्का, सोरगम, ज्वार, बाजरा तथा चावल उगाए जाते हैं। फ़सलों को निश्चित अंतराल पर उगाया जाता है। एक बार साफ की गई भूमि पर दो तीन वर्षों तक फ़सलें उगाई जाती हैं। इसके पश्चात मिट्टी की उर्वरता तेज़ी से घटती है, खरपतवार तेज़ी से बढ़ती है, जिससे भूमि को परती छोड़ना आवश्यक हो जाता है। इस प्रकार फ़सलें बोने की अवधि कम तथा परती भूमि रहने की अवधि लंबी होती है। भूमि के अनुर्वर हो जाने पर नई कृषि योग्य भूमि की तलाश की जाती है। परती छोड़ी गई भूमि पर पुनः प्राकृतिक वनस्पति उग जाती है। छः से बीस वर्षों तक भूमि परती रहती है। इसे खेतों की हेर फेर कहते हैं। परंपरागत रूप से समस्त भूमि पूरे गाँव की संपत्ति होती है। गाँव का मुखिया प्रत्येक परिवार को भूमि आवंटित करता है। व्यक्तियों को विशिष्ट वृक्षों के स्वामित्व तथा संरक्षण का अधिकार प्राप्त होता है। लैटिन अमेरिका में सामुदायिक भूमि स्वामित्व का स्थान निजी स्वामित्व ले रहा है। घटिया उपकरणों तथा बीजों, कीड़े मकोड़ों, पक्षियों तथा पशुओं द्वारा निरंतर हानियों, अनुर्वर मिट्टियों, प्राकृतिक आपदाओं तथा आदि के कारण भूमि पर दुष्प्रभाव पड़ता है। अकाल के दुष्प्रभाव से बचने के लिए लोगों ने अब मुर्गी, बतख आदि पालना प्रारंभ कर दिया है। अल्प भोजन उत्पादन की पूर्ति के लिए लोग आखेट, मत्स्योत्पादन तथा वनों से वस्तु संग्रह भी करते हैं। स्थानांतरित कृषि दो प्रकार की होती है, जिसमें केवल फ़सल उगाई जाती है तथा जिसमें केवल एक प्रधान फ़सल के साथ कई गौण फ़सलें उगाई जाती हैं। गुण उष्णकटिबंधों में स्थानांतरित कृषि पर्यावरण से पूर्णतः समायोजित होती है। आर्द्र उष्णकटिबंधों में उर्वरकों के प्रयोग तथा वनों के काटे जाने से मिट्टियाँ विनष्ट होती हैं तथा पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ जाता है। स्थानांतरित कृषि को समाप्त करने से आदिम जातियों की संस्कृति नष्ट होने का खतरा है। दोष यह कृषि प्राकृतिक संसाधनों तथा संपदा का विनाश करती है। कृषि प्रबंधन के प्रभाव में अभाव में वन विनाश तथा मिट्टी अपरदन होता है। इससे पर्याप्त भोजन उत्पादन नहीं हो पाता, अतः यह कम आबादी का ही पोषण कर पाती है। यह समाज का आर्थिक विकास का प्रारंभिक चरण।